नमस्कार मित्रों, मैं सुमित सिंह और आप सभी लोगों का ई डब्ल्यू एस में पुनः स्वागत करता हूँ। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग काफ़ी अच्छे होंगे, ज़बरदस्त होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। और आज मैं जिस विषय पे चर्चा करने वाला हूँ वो विषय है class tenth sorry class twelve का Home science. यानी आज हम जिस विषय पे चर्चा करने वाले हैं वो क्लास क्लास ट्वेल्व का Home science का है। और इसमें मैं आपको क्लियर 18 नंबर के प्रश्न पे चर्चा करने वाला हूँ, क्लियर 18 नंबर के प्रश्नों पे। यानी अगर आप जो बच्चियाँ, ये स्पेशली बच्चियों के लिए है, जो बच्चे गृह विज्ञान से यानी आर्ट साइड से ट्वेल्व में यानी बारह में एडमिशन जिनका है, जैसे में उनका हिंद, हिंदी, सामान्य हिंदी में इन लोग का नहीं होता है, साहित्य हिंदी होता है, तो जिन बच्चियों का साहित्य हिंदी, शिक्षा शास्त्र, नागरिक शास्त्र, <clears throat> गृह विज्ञान, भूगोल, geography, ये टोटल चीज़ें जो जिन बच्चियों का होता है सब्जेक्ट वाइज, तो जिन बच्चियों के सब्जेक्ट में Home science जितने बच्चियों ने लिया होगा उन सभी बच्चियों से मैं कहने वाला हूं कि आप लोगों के लिए स्पेशली 2024 के लिए 24 के लिए 18 नंबर का प्रश्न मैं आपको केवल बताने वाला हूं, ओनली 18 नंबर का प्रश्न जो आपका लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय से संबंधित है। ठीक, तो बिना <clears throat> समय लिए हम बहनी लोग के लिए आगे बढ़ते हैं। और मैं जितने भी बहनी Home science से हैं, मैं आपसे निवेदन करूंगा कि आप वीडियो के अंत तक बने रहिएगा और मैं पूरा अच्छे से आपको बताऊंगा कि आपको अपने Home science के पेपर में प्रश्न का जवाब कैसे करना है या कैसे देना है। ठीक है, तो चलिए बिना समय लिए हम आगे बढ़ते हैं और अपने प्रश्न पे चर्चा करते हैं। तो देखिए, पहला हमारा जो प्रश्न रहेगा, यानी देखिए लॉन्ग क्वेश्चन और यानी जो लॉन्ग क्वेश्चन लगभग पाँच छः लेकर आया हूँ, बाकी अन्य निष्ठ है। ठीक है, तो पहला हमारा जो प्रश्न बहनी के लिए है वो है जनसंपर्क गतिविधियों के प्रमुख क्षेत्र का सविस्तार वर्णन कीजिए। तो देखिए बहनी, ये जो भी जो भी आपका क्वेश्चन है ये लॉन्ग क्वेश्चन है, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है। तो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में मैं लिखने का सबसे पहला मैं जरिया आपको समझा दे रहा हूँ। तो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में सबसे पहले किसी भी प्रश्न का इंट्रोडक्शन दो चार लाइन पाँच लाइन का लिख लिखना है आपको। ठीक है, दो चार लाइन पाँच लाइन का जब आप इंट्रोडक्शन लिख देते हैं तो आपको उसके बाद याद होना चाहिए हेडिंग। यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न किसी भी सब्जेक्ट का हो, अगर आपको हेडिंग नहीं याद होगा तो आप इंट्रोडक्शन ही तक ही लिख सकते हो, इंट्रोडक्शन के आगे बढ़ नहीं पाओगे। इसलिए कि आपको भल भांति पता होता है कि किसी भी दीर्घ उत्तरीय प्रश्न को आगे बढ़ाने के लिए उसमें हमें हेडिंग की आवश्यकता पड़ती है।
तो जनसंपर्क का कौन कौन सा क्षेत्र है, हम लोगों से जनसंपर्क कैसे कर सकते हैं, उन सभी चीज़ों का, प्रमुख क्षेत्रों का, सभी चीज़ों का आपको वर्णन करके आपको हेडिंग सहित आपको लिखना है, ठीक है। तो बेहतर जो फोकस आपका होना चाहिए वो हेडिंग पे होना चाहिए, या <clears throat> अथवा कि आपको हेडिंग याद रहेगा तो आप उस हेडिंग का मूल रूप आपको दे सकते हो, खुद से दे सकते हो बहनी। तो इसलिए आप बहनी लोग, आप लोग ध्यान दीजिएगा, ठीक है। बाकी दूसरा है, सूचना संचार प्रौद्योगिकी विकास की भावी वाहिका है, सविस्तार समझाइए। अब बहनी आप समझिएगा बात हमारी क्या क्या है, प्रश्न कर रहा है। सूचना संचार यानी सूचना संचार के लिए आज देख रहे हैं कि टेलीविज़न पहले था, आज भी है, तो बहुत सारी चीज़ें जो सूचना प्रसारण करने वाली चीज़ें हैं उपलब्ध है, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस हैं। तो इन सभी चीज़ों के बारे में आप थोड़ा सा आपको क्या सूचना प्रौद्योगिकी का विकास, तो इंट्रोडक्शन में थोड़ा सा इसके बारे में लिख देंगे। लिखने के बाद से इस ये कार्यभात इसका क्या होता है, कैसे होता है, उस चीज़ को आपको समझाने के लिए आपको सबसे पहले हेडिंग की आवश्यकता पड़ेगी। तो हेडिंग की आवश्यकता जब पड़ेगी तो आपको बाबू बहनी हेडिंग को ही लेना पड़ेगा, तभी आप आगे बढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद देखिएगा, ध्यान दीजिएगा बहनी, तीसरा हमारा जो प्रश्न रहेगा निम्नलिखित को समझाइए। तो देखिए प्रश्न में ऐसा ही हेडिंग आपका दिया रहेगा, निम्नलिखित को समझाइए, और दो चार इसमें आपको दिया रहेगा <clears throat> ट्रिक पूछेगा कि इसी चीज़ को आपको बताना होगा। जैसे में देखिए दिया है रोग उत्पन्न करने करने में आहार की भूमिका, यानी रोग उत्पन्न करने में आहार की भूमिका। तो इस पे इस पे आपको थोड़ा थोड़ा सा बस इंट्रोडक्शन दे दे देंगे तो ये क्लियरली आपका नंबर फिक्स हो जाएगा, कहीं जाएगा नहीं, ठीक है। तो बहनी आप ध्यान दीजिएगा। इसमें अगर वीडियो पसंद आता है, वीडियो समझ में आता है तो अभी आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक। बाकी हमारा है रोगों की रोकथाम में आहार की भूमिका, यानी जो भी चीज़ हम सेवन करते हैं, खाद्य पदार्थ जो हम सेवन करते हैं, तो हमें संतुष्ट संतुलित आहार लेना चाहिए ताकि हमारा जो स्वस्थ हो वो सही रहे, रोगों का रोकथाम रुका रहे, हमें किसी प्रकार का रोग ना हो। तो इसलिए हमें संतुलित आहार ही लेना चाहिए। उसके बाद चौथा प्रश्न हमारा है, खाद्य सुरक्षा और गुणवत्ता एक वैश्विक वैश्विक मुद्दा क्यों है, स्पष्ट कीजिए। तो देखिए जहाँ भी बहनी क्वेश्चन मार्क किसी भी प्रश्न में लग के और आगे आपको एक और चीज़ लिखा रहे, चाहे एक लाइन लिखा रहे, चाहे दो शब्द लिखा रहे, तो सबसे पहले आपको जहाँ तक क्वेश्चन, जहाँ तक आपका यानी प्रश्न के शुरू से लेकर और जहाँ तक क्वेश्चन मार्क लगा होता है वो सबसे पहले उस चीज़ का आपको जवाब देना होता है। बाकी क्वेश्चन मार्क के पहले बाद का, सॉरी बाद के पर जो लिखा होता है फिर उसका जवाब आपको देना होता है। ये नहीं कि आप दोनों चीज़ों को एक में सम्मिलित करके जवाब नहीं दिया जाता है, ये आपको ध्यान में रखना है, अपने माइंड में रखना है, ठीक है।
बहुत सारे बच्चे गलती करते हैं कि <clears throat> चिन्ह का, चिन्ह के अनुसार जवाब नहीं देते, तो आपको प्रतीक के अनुसार जवाब देना है। पांचवा प्रश्न हमारा है, प्रारंभिक बाल्यावस्था की देखभाल एवं एवं शिक्षा का, शिक्षा के उद्देश्य एवं महत्व पर प्रकाश डालिए। तो अब आप समझिएगा बहिनी, यहाँ पे देखिए प्रारंभिक बाल्यावस्था, प्रारंभिक बाल्यावस्था यानी जो शुरुआती हमारा बच्चों का जो बाल्यावस्था होता है, उस चीज़ में हमें उनका जो देख रेख है, पहनावा ओढ़ावा, शिक्षा का जो स्तर है, उस चीज़ पे को हम कैसे लेकर चलते हैं, कैसे उस चीज़ को आगे बढ़ते हैं, तो उस चीज़ को आपको समझाना है। उस उस चीज़ों के उद्देश्यों पे आपको महत्वों को ऊपर प्रकाश डालकर बताना है। तो ये आपका लॉन्ग क्वेश्चन होगा, तो इसको आपको बेहतर से ही लिखना होगा हेडिंग के साथ, ठीक। उसके बाद देखिएगा हमारा six number six number question है लॉन्ग में से कि बच्चों, बच्चे, युवा एवं वृद्ध जनन क्यों संवेदन, संवेदनशील है, समझाइए। यानी अब देखिए बच्चे जो उम्र जिनका बारह बरस का अवस्था हो, छोटे हों, बारह बरस के अंदर के हों, वो हाँ बच्चे ही रहते हैं, लेकिन माँ बाप के लिए लड़का कितना भी बड़ा हो जाए, बच्चियाँ बच्चे बच्चे ही रहते हैं, ठीक है। युवा, युवा जो तेरह अठारह बरस की आयु प्राप्त कर चुका हो, अब वृद्धजन जो वृद्धावस्था में हो, को क्यों संवेदनशील है। तो आप देखिए बच्चे, युवा एवं वृद्धजन को आपको बताने के बाद फिर आपको समझाइए, तो फिर आपको समझाना पड़ेगा, तो हेडिंग का सहारा लेना पड़ेगा, ठीक। तो ये आपको छः प्रश्न आपका कंफर्म हो गया यहाँ तक, आपको मैं बता दे रहा हूँ, बता ही दिया कि कैसे आपको करना है बहनी। बाकी हम नीचे चलते हैं और नीचे हमारा जो क्वेश्चन है लघु उत्तरीय प्रश्न, ये भी आपका कितना नंबर का है, तो चार प्रश्न ये पूछेगा आपके पेपर में, और चार प्रश्न में से चार प्रश्न का आपको जवाब देते हैं तो पाँच नंबर का एक प्रश्न है। आप ध्यान, मैंने कहा था कि अठारह मार्क्स का उधर बता दिया हूँ, बीस मार्क्स का यहाँ बताने वाला हूँ आपको। आ देखिए मैं बहुत ज़्यादा क्वेश्चन नहीं लेकर आता, मुझे पता है कि जो भी प्रश्न मैं दूंगा वही आएगा एग्जाम पेपर सेट में, इसलिए बहनी आपको इसको भी आपको ध्यान में रखना होगा और आप फोकस कर लीजिए कि अब बीस नंबर पे हम चर्चा करते हैं तो बीस नंबर पे हमारा पहला प्रश्न है, बाल श्रम को रोकने, रोकने के उपाय एवं सुझाव दीजिए। यानी पहले तो आपको रोकने का उपाय बताना है, फिर एक सुझाव दीजिए, तो इसमें भी आपको हेडिंग के ही अनुसार आगे बढ़ना है, तभी आपको पाँच नंबर पूरा पूरा मिलेगा। उसके बाद से हमारा दूसरा जो प्रश्न है, महिला सशक्तिकरण के क्या उद्देश्य हैं। तो महिला सशक्तिकरण आपको पता है कि हिंदी में महिला सशक्तिकरण से निबंध भी बहुत बार पूछता है, एग्जाम पेपर में आपका हर बार आ रहा है महिला सशक्तिकरण। तो इस चीज़ को आप जो भी बहनी हैं इस चीज़ को भल भांति जानती हैं कि महिला सशक्तिकरण का जो रिप्लाई हम कैसे करेंगे, उसका उद्देश्य क्या है हमारे जीवन काल में, उस चीज़ को फ्यूचर में क्या है, तो इस चीज़ को आप खुद ही भल भांति समझा सकती हैं। उसके बाद <clears throat> तीसरा प्रश्न हमारा है, जनसंपर्क से सात सिद्धांत क्या है? जनसंपर्क के सात सिद्धांत क्या हैं? यानी जनसंपर्क यानी जब हमें पूरे देश विदेश राज्य गांव क्षेत्र का ये जो भी चीज़ें हम संपर्क करने का जो हमारा रास्ता है वे है, उसमें सात सिद्धांत पूछ रहा है। तो सातों सिद्धांत के हेडिंग करके और सातों सिद्धांत के बारे में आपको बताना होगा, तब ये जाके क्लियर होगा, ठीक है। उसके बाद से हमारा चौथा जो प्रश्न है, इसमें धुलाई के पूर्व की सावधानियाँ, यानी धुलाई के पूर्व की सावधानियाँ को समझाइए। तो धुलाई के पूर्व की सावधानियाँ को समझाना पड़ेगा आपको। उसके बाद से पांचवा हमारा है, युवाओं के लिए किस प्रकार के कार्यक्रम उपयुक्त होते हैं, क्वेश्चन मार्क। <coughs> तो आप देख लीजिए यहाँ से, युवाओं के लिए किस प्रकार के कार्यक्रम उपयुक्त होते हैं, क्वेश्चन मार्क। तो आपको इस चीज़ को यहाँ पे देखिए आ का मंत्र छूट गया है, यहाँ पे आ का मंत्र हम लगा देते हैं, ठीक है। तो बहनी ये देख लीजिए, तो ये आपका प्रश्न हो गया बीस नंबर। इन्हीं प्रश्नों को आपको हेडिंग के साथ याद करना है, यही आपके पेपर में आने वाले हैं। और मैं आपसे कहा ही था कि अगर वीडियो पूरा देखने के बाद समझ में आए, पसंद आए, तब आप आपको लाइक और सब्सक्राइब करना है, ठीक है। नहीं आता है तो आप वैसे ही छोड़ सकते हैं बिना बिना हिचकिचाहट के, ठीक है। तो एक बार मैं पुनः आप लोगों के लिए प्रश्नों को शो करा देता हूँ, आप इस प्रश्नों को देख लीजिए। और बाकी अगर आपको हमारे साथ जुड़ा रहना है तो चैनल को सब्सक्राइब करना अनिवार्य है, और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि और भी जो भी मोस्ट चीज़ें हैं मैं आपको उपलब्ध करा सकूं, आपकी तैयारी करा सकूं। <coughs> थोड़ा सर्दी की समस्या है, करा सकूं, ताकि जो भी मैं आपको पता ही है कि एक चीज़ को तैयार करने में कितना मेहनत लगता है, परिश्रम लगता है, आपको आप, आप पढ़ने में भी आपको परिश्रम करना होता है। तो इस सभी चीज़ों को समझ बूझ के हमें हमें अपने जीवन यापन करना है, ठीक है। तो एक साथ एक दूसरे का साथ रहेगा तभी एक दूसरे का विकास होगा। तो इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए हम आपसे विदा लेते हैं, फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप अपनी तैयारी कीजिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए। जय हिंद।